आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी है स्मार्ट टीवी और अगर आप अपने स्मार्ट टीवी को पेन ड्राइव से कनेक्ट करना चाहते हैं, या फिर अगर आपके पास कोई नॉर्मल टीवी है और अगर आप उसे भी कनेक्ट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर हम अपनी इस वाली टीवी में पेन ड्राइव को कनेक्ट करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो यहाँ पर हम आते हैं टीवी के बैक साइड में और आप देख सकते हैं आपको भी अपने टीवी के बैक साइड में आना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे की तरफ आपको दो यूएसबी पोर्ट मिल जाएंगे इस तरह के। तो यहाँ पर आप किसी भी यूएसबी पोर्ट में अपनी पेन ड्राइव को लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक पोर्ट में अपनी पेन ड्राइव को लगा लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं आप ऊपर वाले में भी लगा सकते हैं और यहाँ पर हम ऊपर वाले से निकाल लेते हैं। फिर यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं नीचे वाले पोर्ट में लगाकर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने नीचे वाले पोर्ट में यहाँ पर इस तरह से पेन ड्राइव को लगा लिया है। तो इसी तरह से आप भी लगा लीजिए। तो अब यहाँ पर हम टीवी को चालू कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर टीवी को ऑन कर लिया है। तो आपको यहाँ पर टीवी के ऑन होने तक का वेट करना है और यहाँ पर जैसे ही हमारा टीवी ऑन होता है हम आपको बताएंगे कि जो भी आपका डेटा है पेन ड्राइव में आप वो कैसे देख सकते हैं अपनी टीवी में। टीवी ओपन होने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह के ऑप्शंस आएंगे। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन ढूंढना है मीडिया का। तो यहाँ पर अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो यहाँ पर आप रिमोट के बटन की मदद से आगे जाकर भी चेक कर सकते हैं, हो सकता है आपके फ़ोन में आगे की तरफ दे रखा हो। तो अब यहाँ पर हम मीडिया वाले ऑप्शन पर ओके कर देते हैं। तो इसी तरह से आपको मीडिया वाले ऑप्शन पर ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो म्यूज़िक के ऑप्शन आ जाएंगे। अब यहाँ पर हमारे पेन ड्राइव के सभी फोल्डर्स आ चुके हैं। हम यहाँ पर जो भी प्ले करना चाहते हैं ओके करके प्ले कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।